अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। Naaz Ka Zaiqa में आप सब लोगों का इस्तकबाल है। आज हम बनाएंगे कच्ची हल्दी से haldi powder, जो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और प्योर भी है। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम चलते हैं प्रोसेस की तरफ।
हल्दी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है एक किलो कच्ची हल्दी। अब सबसे पहले इसको धो लेते हैं अच्छे से।
मैंने इस हल्दी को तीन से चार पानी से अच्छे से धो लिया है और इसमें जो ख़राब था थोड़ा सा होता है, किसी किसी में कोई निशान होता है, कुछ होता है, तो उसे काट के मैंने धो लिया है। अब इसको बॉईल करेंगे पंद्रह से बीस मिनट। चलिए बॉईल करते हैं। मैंने पानी रख दिया था उबलने के लिए। ये लीजिए, पानी गर्म हो रहा है और मैंने इसमें हल्दी डाल दी है। अब इसको उबालेंगे पंद्रह से बीस मिनट। ये अच्छे से बॉईल हो गया है पंद्रह से बीस मिनट। अब गैस बंद करते हैं। हल्दी को उबालने के बाद हमने इसको अच्छे से ठंडा कर लिया है। अब इसको छीलेंगे। एक छोटा सा पीस लेके छील के दिखाती हूँ। बस इसको ऐसे आराम से छीलना है। हमने इसको अच्छे से छील के साफ़ कर लिया है। इसकी जड़ें वगैरह जो हैं वो निकाल ली हैं सारे, आप देख सकते हैं। अब हमें इसे कद्दूकश करना है। बताते हैं आपको, मैं आपको बताती हूँ एक दो चीज़ें कि हम इसको ऐसे बारीक बारीक भी काट सकते हैं और आप इसे कूट भी सकते हैं, और अगर कद्दूकश करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। इससे जल्दी सूख जाएगा थोड़ा सा। ये देखिए, मैंने जितनी भी हल्दी ली थी पूरी हल्दी को अच्छे से मैंने कद्दूकश कर लिया है। और आप इसको ऐसे बारीक बारीक चाकू से काट भी सकते हैं। अगर आपके पास इमाम दस्ता है तो आप उससे कूट के भी इसको सुखा सकते हैं, कद्दूकश भी कर सकते हैं। छाँव में सुखाइए, पंखे की हवा में सुखाइए, धूप में सुखाइए, पर इसको अच्छे से बिल्कुल हमें खोल खोल के सुखाना है। तो चलिए, सुखाने के बाद फिर पाउडर बनाएंगे। पहले हम इसे सुखाते हैं। ये देखिए, इस तरीके से इसको सुखाना है धूप में। मैंने यहाँ पे सूती चादर इस्तेमाल करी है। आप अपनी थाल में और क्या कहते हैं जैसे भी सुखाना चाहें सुखा सकते हैं। ये सूख जाएगा, फिर आगे का प्रोसेस देखते हैं। ये हल्दी हमारी बहुत अच्छे से सूख चुकी है, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। मैंने इसे तीन दिन धूप में सुखाया है। अब इसको पीस लेते हैं। थोड़ा थोड़ा करके पीसेंगे।
इसको मैंने तीन से चार बार रोक रोक के चलाया है और ये देखिए हल्दी बिल्कुल तैयार है और एकदम बारीक है। इसी तरीके से हम सारी हल्दी पीस लेते हैं। ये देखिए हमने सारी हल्दी पीस ली है। बाज़ार से मैंने इसको साठ रुपये का एक किलो लिया था, जिसको मैंने सारी तैयारी के बाद अब जब पीसा है तो ये सौ ग्राम के आसपास बैठी है। बाज़ार से हम सौ ग्राम का पैकेट लेते हैं तो हमें तीस से पैंतीस रुपये का पड़ जाता है, लेकिन उसमें शुद्धता की कोई गारंटी नहीं होती है। ये हल्दी कितनी लेडीज़ हैं जो अपने चेहरे की साफ़ सफाई के लिए या उपटन के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, बदन के दर्द के लिए दूध में डाल के पिया जाता है इसको, लेकिन इसमें क्या है, ये बिल्कुल बिल्कुल प्योर है। ज़रा सी मेहनत है और कोई बात नहीं है, लेकिन शुद्धता से बढ़कर और क्या हो सकता है। तो मैंने आपको ये तरीक़ा बता दिया है कि कच्ची हल्दी से किस तरह हम बिल्कुल घर के अंदर ही एकदम प्योर हल्दी तैयार करें। अगर आपको मेरा ये तरीक़ा अच्छा लगा हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।